बॉर्णिंग स्टुडेंट्स, मैं रवी कुमार, लेक्चरर कम्प्यूटर साइंस, जीपीसी डुंगरपूर्थ आज की इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे स्विच और लूप्स के बारे में, C++ लेंग्वेज में लास्ट वीडियो में हमने कमेंट्स, असाइनमेंट्स और इफ, इफ एल्स के बारे में पढ़ाता तो सबसे पहले हम देखते हैं स्विच स्टेटमेंट्स, स्विच क्या होता है तो इफ एल्स हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा तो इफ एल्स में क्या होता है हमारे पास condition होती है और उस condition को true होने पर if में जो statements है या statements के block है वो execute करवाते हैं अगर condition false होती है तो else में जाते हैं ठीक है तो फिर else if भी हम use कर सकते हैं तो बहुती कम conditions एक या दो condition है तीन condition है तब तक हम if else else if कामें ले सकते हैं लेकिन जब हमारे पास condition का जो result है conditions है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है number of statements जो execute कराने या block of statements जो execute कराने वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर हम if else कामें लेके switch लेते हैं जैसे किसी का result डिकलेर करना है तो उसमें हमें पता लगाना है कि कितने percentage marks आने पर कौन सी grade मिलेगी या जैसे week के day हैं उनमें से 1,2,3,4,5,6,7 तो कौन सा दिन है तो number से हम देखेंगे सोमवार है मंगलवार है तो अगर हम if else से करेंगे ये काम तो बहुत ज्यादा code लिखना पड़ेगा इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर switch statement काम में लेते हैं तो काम switch भी वही करेगा if else वाला ही क्या होता है if else में switch में दोनों में हमारे पास खूब सारे statements होते हैं block of statements होते हैं उनमें से कोई एक हमें execute करवाना होता है तो C++ में switch statement used to select one of many code blocks to be executed switch statement का उप्योग कई code block में से एक को चुनने के लिए किया जाता है इसका syntax ऐसे रहता है कुछ switch और फिर इसमें expression रहेगी आपर expression का कुछ result आएगा है आपर ठीक है तो if else, if else में क्या आ रहाता है expression जो हो रहे थी उसका result क्या आ रहाता है वो true या false आ रहाता switch के अंदर कोई जरूरी नहीं है true या false आई इसमें कोई भी number आ सकता है फिर यहाँ पर case रहेगा case x तो अगर expression का result हो अगर x आता है तब जो case x के अंदर जो block है यह execute हो जाएगा यहाँ पर और फिर break यह break को भी आगे समझेंगा break क्या होता है अगर expression का result y आ रहा है तब यह execute हो जाएगा और अगर हमारे पास जो recent expression का ऐसा आया है कि हमने case जितने भी ले रखे हैं उन में से किसी भी value से match नहीं कर रहा है तो हम क्या करते हैं डिफोल्ट उपर वाले से किसी से भी match नहीं किया तो यह default वाला एक्षीक्यूट कर देंगे अब देखिए कासी काम करता है सबसे पहले क्या होता है switch की जो expression है switch की जो expression है उसको evaluate करते हैं मुल्यांकन करते हैं कि उसका result क्या है हमने एक expression लिख दी x plus y plus z अब उसका result क्या रहा है वो result हम evaluate करेंगे chapter 1 ग् razor करेंगे हरेख केस अंष की वेल्यू से जिसभी Rs.षय की की वेल्यू से मेच होता है उसका रिजल्ट वही जो समंदिन उसका भ्लोक है वह एक्जिप मेच होजाएगा यहां पर जो ब्रेक और डिफॉल्ट है यह दोनों क्या है ओप्सनल है यह यूज करना जरूरी नहीं है यह ओप्सनल है लेकिन हम हमारी जरूरत के इसाफ से इनको यूज करेंगे एक एक्जाम्पल से हम समझते हैं यहां पर हमने क्या किया है एक वेरियबल लिया है जिसका नाम क्या है डे यह किस टाइप है इंटीजर टाइप और इसकी वेल्यू है फोड तो यहां स्वीच है स्वीच के अंदर डे आ गया मतलब स्वीच के अंदर वेल्यू कितनी आ गई फोड अब हम चलेंगे केस वन तो केस वन वेल्यू कितनी है व 2 भी मेच नहीं हो रहा, 3 भी नहीं हो रहा, 4 वेलू थी केस 4 है वह एग्जियूट हो जाएगा तो क्या आ जाएगा? Thrust इग तो फिर हम Break कर देगे फिर यूचिर आगे 5 है 6 है उनको Check नहीं करेंगा कि उमने क्या Break कर दिया है आगे हम डेटल में देखेंगे ब्रेक और डिफोल्ट क्या है क्यों कि अब देखे भ्रेक क्या करता है कि C++ के अंदर जासे हम ब्रेक स्टेट्मेंट पर पहुंचते हैं ब्रेक एक्जिक्ईूट होता है तो जो switch का जो block है पूरा switch वाला जो block है हमारा उससे control बहार निकल जाता है क्योंकि अब हमें क्या है हमारा target मिल गया है जो case था और code का जो block था वो execute करा दिया हमारा काम हो गया है क्योंकि execution को stop निकल जाएगा जो switch के अंदर चल गाता ना उसको stop रदेगा और आगे जो case है बचेवे हैं उनको check करने की ज़रूरत हमें नहीं हम switch से बाहर निकल जाएगे तो जैसे ही हमारा क्या होता है कि कोई match होता है case और हमारा काम हो जाता है काम क्या है जो block है statements का उसको execute करना तो हम break कर देते हैं और switch से बाहर निकल जाते हैं हमें आगे टेस्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है तो break का फाइदा क्या हो रहा है advantage क्या हो रहा है break क्या करता है हमारा time बचाता है भई हमारे पास day 4 था और Thursday वहां match हो गया तो हम आगे Friday Saturday Sunday उनके लिए क्यों चेक करें हम अगर break यूज नहीं करते तो वह क्या करता है तो execution का time में वो बचाता है break क्योंकि यह क्या करता है जो rest of code है जो नीचे का code बच गया उसको ignore कर देता है और बहार निकल जाता है अब defaults keyword क्या करता है डिफोल्ट क्या करेगा मालो यहां पर day 4 था वो तो match हो गया पर हमने day 1 से लेके 7 तक किया है और हमने day में value डाल दी शुरू में 8 अच डाल दिया एक से लेके 7 तक ही match नहीं हुआ तो अब क्या होगा तो हम नीचे default लिखेंगे स्वीच के बाद में अब हम देखते हैं loop C++ में loops कौन-कौन से होते हैं सबसे पहले तो हम देखते हैं कि loop होता क्या है यह कि loop का मतलब क्या होता है कि जब goal goal हम गूमते रहते हैं जैसे इस तरह से मारते हैं तिफेड, यह लूप हो गया या फिर हम इसको ऐसे बना सकते हैं कि गोल-गोल गूमते रहेंगे इसके अंदर अब यह तुग्या है, बिल्कुल इंफानाइट लूप हो रहा है एक लूप ऐसा हो सकता हैगी यहां से start हुआ, ऐसे करके यहां निकल जाएगा बहार यहां से start हो गए तो लूप का मतलब यह होता है। लूप क्या काम में आता है लूप है वो हमें statements या group of statements है उसको बार-बार execute करने के काम में आता है जब भी हमें कोई काम है वो एक से ज़ादा बार करवाना है तो अगर बिना लूब की help के हम programming में करेंगे तो हमें उस code को बार-बार लिखना पड़ेगा बार-बार लिखने से क्या होगा कि एक तो programmer है उसको ज़ादा मैनत करनी पड़ेगी अगर programmer ज़्यादा मेनत कर रहा है ज़्यादा time लगा रहा है तो उसको पैसा भी ज़्यादा देना पड़ेगा तो software की cost भी बढ़ जाएगी उससे फिर जब computer के ओपर इतना code लिख दिया तो code की size भी ज़्यादा हो गई तो compiler के लिए भी मुश्किल हो जाएगा processor के लिए भी मुश्किल हो जाएगा तो वहाँ पर भी again हमें time भी ज़्यादा लगेगा उसके अंदर RAM के अंदर भी ज़्यादा space लगेगी तो हर तरीके से वो costly पड़ेगा तो उसको सस्ता करना उसको आसान करने का तरीका यह है कि loop बना देंगे loop में क्या होगा कि वो loop है उस code को बार बार execute करता रहेगा उस code को बार बार लिखने की ज़रूत नहीं है code को एक बार लिखेंगे हम अब loop है वो इस तरीके से कुछ काम करता है तो सबसे पहले क्या होता है कि start करते है तो जैसा कि diagram में हम देख सकते हैं यहाँ पर condition check होती है ठीक है अगर condition false है तब तो क्या होगा यहाँ loop से बार निकल जाएंगे अगर condition true है तब जब हमें code execute करवाना है उस code को हम execute करवाएंगे फिर code को execute होने के बाद में वापस इसके अंदर condition check होने के लिए जाएगा condition check होने से पहले यहाँ पर हम normally increment करते हैं या फिर decrement भी कर सकते हैं यह हम करेंगे अगर increment decrement कुछ भी नहीं करेंगे तो फिर तो वह infinite loop हो जाएगा condition वही बनी रहेगी तो हर बार value तो कुछ ना कुछ change हो भी और infinite loop तो value change नहीं हो गी तो यह इस तरह से कुछ loop काम करता है तो यहाँ पर भी देखिए यह से गोल गोल भूम रहा है यह यह भूम रहा है यहाँ ठीक है अगर हर बार condition true रहेगी तब तो यह क्या हो जाएगा infinite हो जाएगा लेकिन अगर condition false हो भी तो यहाँ से बहार निकल जाएगा इस तरह से loop काम करता है अब loops है वो हमारे पास अलग-अलग type के होते है एक होता है while loop while में क्या होता है जो statements है या group of statements है वो बार-बार repeat होंगे अगर while के अंदर जो condition दे रखी है वो true होगी तो तो इसमें क्या होगा while सबसे उपर रहेगा और फिर उसके नीचे सारा code रहेगा तो सबसे पहले हम condition check करेंगे उसके बाद में condition true है तभी वो code execute होगा फिर code execute होने के बाद में जो भी increment, decrement हमें करना है उसके बाद में वो आपस condition check करेंगे एक होता है for loop इसके अंदर भी same वही while वाला प्रोसेसर पर while के अंदर क्या होता है कि condition check करने का code अलग लिख रहे हैं, increment का अलग लिख रहे हैं, initialize अलग जगह कर रहे हैं लेकिन for loop के अंदर क्या होता है, for loop में एक जगह ही सारा काम हो जाता है कुछ इस तरह से होता है, यहाँ पर initialization, semicolon, यहाँ पर condition, semicolon और यहाँ पर increment, decrement तो एक statement के अंदर ही तेनों काम हो जाएंगे, initialization, condition check करना और increment, decrement फिर आता है do while loop do while loop में देखिए, do while और while loop में क्या difference है, while में हमने क्या देखा, सबसे पहले top पर क्या रहता है, condition check करना, अगर condition due है, तभी हम loop के अंदर entry करेंगे, अगर सुरू में condition false हो गई, तो हम loop में जाएंगे नहीं, इसका मतलब condition false है, तो loop के अंदर गए नहीं, 0 बार execute हो, लेकिन do while में क्या होता है, कि while जो आता है, जो सबसे नीचे होता है, वो do के अंदर, पुरा block जो execute करना है, वो पहले तो हमने काम कर दिया, तो एक बार तो वो code execute हो गया, तो while और do while में डिफेंस है, कि do while के अंदर, काम पहले कर देंगे, condition बाद में check करेंगे, फिर nested loop भी आता है, nested का मतलब होता है, nest गोसला, तो इसमें गोसले की तरह क्या होता है, एक के अंदर एक डूसरे loop फसे हो लूप के अंदर लूप चलता है, तो वो हमारी जरुवत के हिसाफ़ से हम nested loops के हम काम में लेते हैं, और इसके अंदर फोर के अंदर फोल लूप भी हो सकता है, फोर के अंदर वाइल लूप भी हो सकता है, वाइल के अंदर फोल लूप भी हो सकता है, और simple जो लूप होता ह उसमें कहते से area बनाते हैं तो उसके लिए काम में आ सकता है one dimension के लिए अगर हमें matrix बनानी है टेबल बनानी है तो उसमें क्या होगा 2D लूप आए तो दो लूप आजाएंगे एक लूप के अंदर दूसरा लूप अगर 3D करना है तो फिर एक के अंदर दूसरे के अंदर तीसरा तीन लूप हो जाएगे nested अब लूप के साथ में हमारे पास control statements भी होते हैं break statement तो हमने switch में भी देखा है यह क्या करता है terminate करता है अगर आपने लूप के अंदर लगा दी तो लूप को terminate कर देगा switch के अंदर लगा है तो switch statement को terminate कर देगा और execution है वो कहा transfer गएगा immediately उसके नीचे जो code लिखा हुआ है उसके अंदर transfer कर देगा अब break होता है वैसे ये continue भी अता है अब इनमें difference देखी प्रेक क्या करता है लूप से बहार निकल जाता है switch से बहार निकल जाता है ठीक है review में क्या होता है continue में क्या होता है continue के नीचे जो statements लिखे हुए है नीचे वाले सारे स्टेटमेंट्स नहीं जिस ब्लोग के अंदर कंटियू लिखा है अगर आपने फोर लूप के अंदर लिखा है तो उस लूप के अंदर वाले जो स्टेटमेंट्स हैं जो कंटिन्यू के नीचे लिखे हैं उनको हम स्कीप कर देंगे उनको छोड़ देगी और वापस वहाँ चले जाएंगे कंडिशन चेक करने के लिए यहाँ लूप से बाहर नहीं निकल रहे है कंडिणू में हम हैं तो लूप के अंदर ही लेकिन कंडिणू के नीचे वाले स्टेटमेंट से उनको हमने स्कीप कर दिया है तो यह मैड डिफरेंट्स है यह एकजां के साफ से बहुत इमपोर्टेंट और प्रोग्रमीं करते हैं तो प्रोग्रामिंग में बहुत ही ज्यादा काम में आते हैं रेके और उर कंटीनू पिर गो टू स्टेटमेंट भी आता है go to statement हम कभी काम में लेते नहीं है infinite loop infinite loop में जैसे मैंने बताया अगर condition हमेशा true हो रही है false कभी होई नीरी तो हम क्या loop के अंदर ही गूमते रहेंगे वो infinite loop हो जाता है तो आप यह programming में करके देख सकते हो condition है उसको हमेशा true रखेंगे तो infinite loop बन जाएगा